नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। Bihar Board D.El.Ed की 30 मार्च से होगी प्रवेश परीक्षा। Bihar में बालू माफिया पर अब हर दिन होगी कार्रवाई। लंदन के Science Museum की तर्ज पर पटना की Science City का होगा निर्माण। BPSC शिक्षक भर्ती के बाद छात्र व टीचर अनुपात में सुधार। James Anderson test cricket match में 700 विकेट लेने वाले बने दुनिया के पहले तेज गेंदबाज। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में बालू माफिया पर अब हर दिन होगी कार्रवाई। Bihar में जिलों को ये आदेश दिया गया है कि बालू माफियाओं पर अब हर दिन कार्रवाई की जाए और इसके साथ ही इसकी रिपोर्ट विभाग को सौंपे। खान और भूतत्व विभाग के निदेशक नैयर इकबाल की अध्यक्षता में राजस्व संग्रह की समीक्षा हुई और इसमें ये बात सामने आई है कि करीब दर्जन भर जिलों में दंड वसूली की व्यवस्था ठीक नहीं है। निर्धारित लक्ष्य का मात्र 24% ही दंड वसूला गया है। इस कारण विभाग ने फैसला लिया है कि बालू माफियाओं पर हर दिन कार्रवाई की जाएगी। कम दंड वसूलने वाले अधिकारियों को चेतावनी दी गई है कि वसूली का निर्धारित लक्ष्य हासिल नहीं करने पर अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई हो। Bihar Board D.El.Ed की 30 मार्च से होगी प्रवेश परीक्षा। Bihar Board के आगामी सत्र में D.El.Ed के दाखिले के लिए राज्य स्तरीय प्रवेश परीक्षा का आयोजन होगा। 30 मार्च को ये परीक्षा होगी। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने इससे संबंधित निर्देश को जारी किया है। वहीं परीक्षा का प्रवेश पत्र समिति के पोर्टल पर परीक्षा से एक सप्ताह पहले जारी किया जाएगा। राज्य भर के 306 D.El.Ed कॉलेजों में 30,750 सीटों पर दाखिले के लिए 30 मार्च को एग्जाम होगा और ये परीक्षा दो पालियों में ऑनलाइन ली जाएगी। फिलहाल इस परीक्षा में शामिल होने के लिए 2 लाख से अधिक परीक्षार्थियों ने आवेदन कर दिया है। Made in Bihar का लोगो हुआ लॉन्च। Bihar उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक और टीटी लिमिटेड के प्रबंध निदेशक संजय जैन ने Made in Bihar logo को लॉन्च किया है। होजरी निर्माता कंपनी टीटी लिमिटेड की मदद से Made in Bihar hosiery उत्पादकों के निर्माण और मार्केटिंग नेटवर्क को मजबूत करने के लिए इसे लॉन्च किया गया है। और उसके बाद बीटा और मुजफ्फरपुर होजरी उत्पादन के नए केंद्र के रूप में उभर कर सामने आएंगे। Bihar उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक ने बताया है कि राज्य में उद्योग लगाने के लिए काम हो रहे हैं और उसका मकसद है कि सभी लोगों को नौकरी मिल सके। लंदन के Science Museum की तर्ज पर पटना की Science City का होगा निर्माण। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार विदेश दौरे पर है। फिलहाल उन्होंने लंदन के Science Museum का दौरा किया और इस दौरान सीएम ने ऐलान किया है कि लंदन के Science Museum की तर्ज पर पटना में Science City का निर्माण किया जाएगा और उसमें छात्र और छात्राओं को विज्ञान की मूलभूत जानकारी, गतिविधियां और विज्ञान के सिद्धांतों को समझाने में सरलता आएगी और इसके साथ ही बच्चों के विज्ञान में रुचि भी बढ़ेगी। इसके लिए लंदन के Science Museum की तरह ही आधुनिक तकनीक का प्रयोग किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने Science Museum पहुंचकर इसके बारे में विस्तृत जानकारी ली है। जहरीली शराब से निपटने के लिए on-spot kit से होगी जांच। Bihar में शराबबंदी है और जहरीली शराब कांड से निपटने के लिए सरकार काफी सख्त है। अब ऐसे कांड से निपटने के लिए विशेष किट को तैयार किया जा रहा है। इसे पुलिस महकमे में दिया भी जाएगा और उस जहरीली शराब कांड से जुड़े मामलों की जांच और उससे निपटने के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। दरअसल उत्पाद विभाग की ओर से शराब की प्रकृति को लेकर विशेष शोध करवाया गया और उसमें जहरीली शराब के बनने के प्रमुख कारणों का पता लगाया गया है। इसमें ये बात निकलकर सामने आई है कि कई पदार्थों का गलत तरीके से मिश्रण तैयार करके जहरीली शराब को तैयार किया जाता है। BPSC शिक्षक भर्ती के बाद छात्र व टीचर के अनुपात में सुधार। बिहार लोक सेवा आयोग ने फेज एक और दो के जरिए शिक्षकों की भर्ती ली है। इसके बाद छात्र और शिक्षक अनुपात में सुधार हुआ है। Bihar का ये अनुपात राष्ट्रीय अनुपात के बराबर पहुंच चुका है। बताया जाता है कि राज्य के नब्बे हजार से अधिक सरकारी स्कूलों में दो करोड़ से अधिक छात्र और छात्राएं पढ़ाई करते हैं। शिक्षक भर्ती हो जाने के बाद शिक्षा व्यवस्था में सुधार देखने को मिल रहा है। बच्चों की उपस्थिति भी बढ़ी है। वहीं कहा जा रहा है कि तीसरे चरण में शिक्षकों की बहाली हो जाने के बाद शिक्षक और छात्र के अनुपात में Bihar दूसरे कई राज्यों से आगे निकल जाएगा। Patliputra University में दो मई से नए सत्र में होगा दाखिला। Patliputra University में दो मई से नए सत्र में दाखिला होगा। वहीं तीस जून तक दाखिले की प्रक्रिया खत्म हो जाएगी, जबकि रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू होगी। चार जुलाई से कक्षाओं का संचालन शुरू हो जाएगा। यूनिवर्सिटी ने नियमित सत्र के आदेश में कहा है कि ग्यारह से सोलह सितंबर तक मिड टेस्ट का आयोजन होगा। प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा के लिए तीस नवंबर से प्रवेश पत्र को डाउनलोड करना संभव हो पाएगा, जबकि पहले सेमेस्टर का एग्जाम पंद्रह दिसंबर तक होगा। इधर पटना विश्वविद्यालय में अठारह अप्रैल से बीस मई तक स्नातक के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया शुरू होगी। Bihar में chips और नमकीन की आड़ में शराब की तस्करी। Bihar में chips और नमकीन की आड़ में शराब तस्करी का खुलासा उत्पाद विभाग ने किया है। मुजफ्फरपुर के मीनापुर थाना क्षेत्र के पानीपुर ओपी में होली के मौके पर chips और नमकीन की आड़ में विदेशी शराब की बड़ी खेप लाई जा रही थी और इसे उत्पाद विभाग की टीम ने जब्त कर लिया है। इसकी कीमत करीब बीस लाख रुपए आंकी गई है। शराब की तस्करी होने की गुप्त सूचना के मामले में पुलिस ने ये कार्रवाई की है और इलाके की घेराबंदी करके ट्रक समेत शराब की खेप को पकड़ा है। हालांकि इस छापेमारी की भनक लगते ही शराब तस्कर मौके से फरार हो गए।
Bihar में Data Entry Operator ों का प्रदर्शन। Bihar में सरकारी अस्पतालों में काम कर रहे Data Entry Operator की हड़ताल शुरू हो गई है। इनका आरोप है कि एजेंसी की ओर से इन्हें मानसिक और आर्थिक रूप से तनाव दिया जा रहा है। परीक्षा के नाम पर इन्होंने मनमानी पैसों की उगाही का आरोप लगाया है। इनका आरोप है कि सर्वप्रथम पहले से कार्यरत Data Entry Operator की सेवा विस्तार की जाए और उसके अलावा इन्होंने टंकन परीक्षा को रद्द करने की मांग की है। इनका कहना है कि एजेंसी और स्वास्थ्य समिति की ओर से अगर इनके सेवा में विस्तार नहीं किया जाता है तो ये पूरे राज्य में प्रदर्शन करेंगे और इसके साथ ही स्वास्थ्य विभाग के सामने धरना देंगे। पवन सिंह और उनकी पत्नी के बीच सुलह की चर्चा तेज। भोजपुरी अभिनेता पवन सिंह और उनकी पत्नी के बीच सुलह की चर्चा तेज हो चुकी है। आपको बता दें कि पवन सिंह और उनकी पत्नी का एक वीडियो सोशल मीडिया पर लोगों के बीच तेजी से वायरल हो रहा है और उसमें दोनों एक दूसरे के साथ मुस्कुराते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि ये वीडियो पवन सिंह की पत्नी के तथाकथित अकाउंट से शेयर किया गया है। वहीं अभिनेता और उनकी पत्नी के बीच सुलह की आधिकारिक तौर पर पुष्टि फिलहाल नहीं की गई है। और इधर पवन सिंह के करीबी प्रियांशु सिंह ने भी अभिनेता और उनकी पत्नी को बधाई दिया है और इसके अलावा सोशल मीडिया पर यूजर्स भी इन्हें बधाई देते हुए नजर आ रहे हैं। Bihar सरकार महिलाओं के उत्थान के लिए कर रही कई योजनाओं का संचालन। Bihar सरकार के द्वारा महिलाओं के विकास के लिए कई योजनाओं का संचालन किया जा रहा है। इसमें मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, मुख्यमंत्री पोशाक योजना, मुख्यमंत्री साइकिल योजना, सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, जीविका स्वयं सहायता समूह, मुख्यमंत्री किशोरी स्वास्थ्य कार्यक्रम, मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना, स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना, मुख्यमंत्री उद्यमी योजना आदि शामिल है। जानकारी के अनुसार महिला एवं बाल विकास विभाग की ओर से चलाई जाने वाली योजनाओं के कारण यहां हजारों से लाखों बच्चे और महिलाओं को लाभ मिला है। वहीं अगर आप भी इस योजना का लाभ उठाने की योग्यता रखते हैं तो इस स्कीम का लाभ आसानी से उठा सकते हैं। Bihar के इन सीटों पर AIMIM कर सकती है दावा। Bihar में AIMIM छह सीटों पर दावा कर सकती है। इसमें किशनगंज की बहादुरगंज, कोचा धामन, अमौर और बाईसी की सीट शामिल है। पिछले विधानसभा चुनाव में अररिया के जोकीहाट में AIMIM के विधायक की जीत हुई थी। विधानसभा के चुनाव में AIMIM को पांच सीटों पर जीत मिली थी। वहीं किशनगंज की लोकसभा सीट से अमौर के विधायक और AIMIM के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान चुनाव लड़ने वाले हैं। आपको बता दें कि आगामी लोकसभा चुनाव में सीमांचल और मिथिलांचल में असदुद्दीन ओवैसी फिर से हाथ आजमाने वाले हैं। कांग्रेस ने लोकसभा प्रत्याशियों की पहली लिस्ट की जारी, Bihar से एक भी उम्मीदवार नहीं।
कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव के लिए प्रत्याशियों की पहली लिस्ट को जारी कर दिया है। उसमें Bihar से एक भी उम्मीदवार नहीं है। भाजपा की पहली सूची में भी Bihar के प्रत्याशियों का नाम नहीं था, वहीं कांग्रेस की सूची में भी Bihar के उम्मीदवारों की सूची नहीं है। कांग्रेस की ओर से उनचालीस उम्मीदवारों की लिस्ट जारी हुई है और इसमें ये बात निकलकर सामने आई है कि कांग्रेस नेता राहुल गांधी एक बार फिर से केरल के वायनाड से चुनाव लड़ेंगे। इधर Bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कुछ दिनों पहले दावा किया था कि महागठबंधन में एनडीए से पहले सीटों का बंटवारा हो जाएगा। लालू यादव के करीबी सुभाष यादव के ठिकानों पर ईडी की रेड। लालू प्रसाद यादव के करीबी सुभाष यादव के ठिकानों पर ईडी की रेड हुई है। मालूम हो कि सुभाष यादव आरजेडी के नेता है और झारखंड में राजद के टिकट पर लोकसभा का चुनाव लड़ चुके हैं। आज उनके दानापुर समेत छह ठिकानों पर ईडी की छापेमारी हुई है। सुभाष यादव के दानापुर समेत छह ठिकानों पर ईडी ने कार्रवाई की। बताया जाता है कि सुभाष यादव के खिलाफ बालू कारोबार से संबंधित मामले में कार्रवाई हो रही है। वहीं इससे पहले सुभाष यादव के ठिकानों पर आयकर विभाग की भी रेड हुई थी। आईटी की टीम की ओर से साल 2018 में पटना, धनबाद और दिल्ली में एक्शन हुआ था, जबकि बीते शुक्रवार को राजद के एमएलसी विनोद जायसवाल के पटना स्थित आवास पर आयकर विभाग की रेड हुई थी। कोलकाता से आई आईटी की टीम ने शराब फैक्ट्री की जांच मामले में कार्रवाई की थी। जेम्स एंडरसन टेस्ट क्रिकेट में 700 विकेट लेने वाले बने दुनिया के पहले तेज गेंदबाज। James Anderson test cricket match में 700 विकेट लेने वाले दुनिया के पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं। हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में भारत के खिलाफ पांचवें टेस्ट मैच में तीसरे दिन इन्होंने कुलदीप यादव को आउट करके ये विश्व रिकॉर्ड बनाया है। वहीं टेस्ट मैच में सबसे अधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ी में एंडरसन तीसरे गेंदबाज बन चुके हैं। आपको बता दें कि टेस्ट मैच में सबसे अधिक विकेट लेने का रिकॉर्ड श्रीलंका के महान ऑफ स्पिनर मुथैया मुरलीधरन के नाम पर है। वहीं ऑस्ट्रेलिया के महान लेग स्पिनर शेन वॉर्न इस लिस्ट में दूसरे स्थान पर आते हैं। उन्होंने टेस्ट मैच में 708 विकेट लिए थे। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोग में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है संतोष कुमार, धनंजय सिंह, उमेश श्रीदेव, रंजीत कुमार झा, पीयूष कुमार, अशोक कुमार जायसवाल, सदुल्ला पालवी, रवि कुमार राम, रंजीत मिश्रा, मोहम्मद शकीर हुसैन, रवि श्रीवास्तव, अनवर करीम खान, नशाद रजा, रणवीर कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, आपके अनुसार BPSC शिक्षक भर्ती के बाद छात्र और टीचर अनुपात में सुधार से शिक्षा व्यवस्था में क्या बदलाव देखने को मिल सकता है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद।